Realme U one and realme one इन दोनों डिवाइस के लिए मई दो हज़ार बीस का लेटेस्ट अपडेट रिलीज़ कर दिया गया। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जब भी आप लोग अपने डिवाइस को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर रहे हो तो सबसे पहले उसकी रिव्यू या फिर फीडबैक जो है देख लिया करो। ज़रूरी नहीं कि आप इसी यूट्यूब चैनल के वीडियोस में देखो, आपको जिस भी यूट्यूब चैनल के वीडियोस पे भरोसा हो या फिर अदर वीडियो प्लेटफॉर्म जहां पे आपके डिवाइस का जो है रिव्यू वीडियो डाला जाता है। अदरवाइज आप लोग ऑफिशियली Realme community app में भी चेक कर सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, यदि आप लोग अभी तक Realme community से अनजान हैं तो उसे इंस्टॉल करें। आप लोग अपने सेक्शन में जाकर के लोगों द्वारा दिया गया फीडबैक चेक कर सकते हैं कि आखिरकार क्या क्या इस अपडेट में नए चेंजेस हैं या फिर कोई बग जो है आ चुका है तो वह आपको किस प्रकार का एरर दे रहा है। ठीक है, हालांकि डेवलपर कोशिश करते हैं कि पिछला जो भी नॉन बग हो उसको फिक्स कर दिया जाए, लेकिन आपके डिवाइस के करेंट कंडीशन के वजह से, हालांकि यह ओ टी ए अपडेट है तो तो थोड़े बहुत नए बग आ जाते हैं या फिर मिस हो जाता है तो कोई ना कोई एक्सीडेंटल एरर देखने को मिलता है। तो इन सब से बचना है या फिर आपको रिपोर्ट वगैरह देना है तो कम्युनिटी पे जा कर के आप लोग दे सकते हो। ठीक है, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोगों का शिकायत रहता है कि उनकी जो मुख्य यूज की चीज़ें हैं डिवाइस में, इस बग के वजह से उसमें अवरुद्ध यानी कि रुकावट आ जाती है। एग्जाम्पल के लिए इन रिव्यू में आप लोगों को देखना नेसेसरी सबसे पहले आपका डिवाइस का परफॉर्मेंस, कैमरा के लेवल हो तो camera and battery draining, battery charging time, battery performance, device performance, इन सब को आपको ध्यानपूर्वक रिव्यू वीडियो में देखना है या फिर रिव्यू फीडबैक फीडबैक में देखना है। अदरवाइज कोई non bug sorry unknown bug आ जाती है तो वह भी आपको पता चल जाता है। यह अपडेट की जो वर्जन है realme U one में सी डॉट नाइनटीन है और सी डॉट फोर्टी नाइन जो है realme one के अंदर है। इसमें बेसिकली लॉग के अंदर जो दिया गया है लेटेस्ट Security patch और नॉन बग फिक्सेस। अब यह बात मेरे को मेरे को भी यहाँ पे बुरा लगता है कि यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया कि नॉन बग फिक्सेस में क्या क्या नॉन बग फिक्सेस मेंशन की गई है, सॉरी बग फिक्सेस की गई है। अब हो सकता है कि बहुत सारा नॉन बग होगा पिछला अपडेट का, वो फिक्स किया गया, लिस्ट में कुछ ज़्यादा ही लंबी लाइन लग जाएगी तो वो चीज़ें अब इस वजह से मेंशन नहीं किया गया। लेकिन कुछ नए अपडेट अगर आए हैं उसे मेंशन नहीं किया गया तो वो सबसे बड़ी बुरी बात है। खैर, हम लोग रिव्यू वीडियो में आप लोगों को बताते नहीं कि क्या नया फीचर्स देखने को मिला या फिर कोई अननोन बग तो नहीं आ गया जो कि आपके डिवाइस में परफॉर्मेंस रुकावट, कैमरा के परफॉर्मेंस, इन सब में रुकावट देखने को मिलता है। फिलहाल जो है यह अपडेट मैनुअली भी अवेलेबल नहीं है और मेरे डिवाइस में भी पुश नहीं किया गया। जैसे ही मिलता है मैं कोशिश करूंगा कि आपको वीडियो रिव्यू वीडियो के साथ दे दूं। अदरवाइज़ अगर मैं वीडियो बनाने में डिले हो गया तो नीचे आपको पिन्ड कमेंट में मेरे फीडबैक देखने को मिलेंगे। सतर्क रहें, उसके बाद ही इस अपडेट को इंस्टॉल करें, ठीक है, ताकि आपको किसी भी प्रकार का नुकसान ना उठाना पड़े और आपका डिवाइस जो है परफॉर्मेंस के साथ चलता रहे।
वैसे मैं फ़िलहाल आप लोगों को बैटरी टेस्टिंग के बारे में कुछ जानकारियाँ दे देता हूँ कि कैसे आप लोग अपने Realme के डिवाइस में बैटरी चार्जिंग टाइम को चेक कर सकते हैं, सॉरी अब बैटरी चार्जिंग की जो स्टोरिंग कैपेसिटी है वह चेक कर सकते हैं। वैसे एक चीज़ मैंने यहाँ पे बुरी देखी, चार्जर कैपेसिटी मेरा दो एम्पियर का है, दस वाट का है, पाँच वोल्ट का है, ठीक है। तो ये चार्जर की कैपेसिटी अच्छी है, ओवरऑल दूसरे डिवाइस में बेहतर वर्क कर रहा है। उसी चार्जर को मैं Realme three Pro में कनेक्ट कर रहा हूँ तो चार्जिंग कैपेसिटी अच्छी मिल रही है, eighteen zero M A capacity मिल रही है। लेकिन उसी चार्जर को उसी केबल के साथ अपने realme U one में कनेक्ट कर रहा हूँ तो एवरेज जो है दस सौ पचासी या ग्यारह सौ के आसपास एम ए कैपेसिटी मिल रही है। हालांकि यह डिवाइस दो एम्पियर का चार्जर सपोर्ट करता है, तो मेरे हिसाब से सत्रह सौ से अठारह सौ एम ए की स्पीड मिलनी चाहिए। अब इन चीज़ों को मेंशन जो है टेम्परेचर के अनुसार करना चाहिए कि आपका रूम का टेम्परेचर और डिवाइस टेम्परेचर क्या है। आपका डिवाइस जो है पाँच से लेकर के पैंतीस डिग्री टेम्परेचर में होना चाहिए, तब जाकर के आपको जो है रियल चार्जिंग स्पीड मिलेगी और बैटरी परफॉर्मेंस, डिवाइस परफॉर्मेंस सब कुछ रियल मिलेगा। अगर इससे इंक्रीमेंट होती है तो फिर आपको डिवाइस परफॉर्मेंस में लैग देखने को मिलेगा और realme U one या फिर Realme का कोई भी अदर डिवाइस, अदर ब्रांड के भी डिवाइस चार्जिंग स्टॉप हो जाता है जब भी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। आपका डिवाइस चार्जिंग नहीं होगा और एक मैसेज दे देगा। लेकिन यहाँ पे चार्जिंग स्लो होने का वजह या फिर बैटरी डिक्रीमेंट होने की वजह, परफॉर्मेंस डिक्रीमेंट होने की वजह रूम टेम्परेचर या आपके वेदर टेम्परेचर भी हो सकता है। आप लोग प्लेस को बदल करके फैन, ए सी, कूलर सब कुछ का इस्तेमाल कर कर अपना फ़ोन जो है थोड़ा सा कूल रख सकते हो। लेकिन ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ कैसे हो सकती है? समर सीज़न आ चुका है, कुछ जगहों पर टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। दिल्ली राजस्थान की बात करूँ तो कुछ इलाका में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। तो गाइस आप लोग इन सब बातों का केयर करना। अब ये सब बातें रीज़न बनती है, लेकिन कुछ चीज़ें मैं मेंशन किया ना, जैसे कि चार्जिंग स्टोरिंग कैपेसिटी डिवाइस की स्लो है, मैं ग्यारह सौ या के आसपास एम ए कैपेसिटी पा रहा हूँ। इस प्रकार के कैमरा में कहूँ तो इसमें मैक्रो लेंस नहीं है, तो लोगों को सबसे नज़दीक का जो शॉट है उसे लेने में दिक्कत आती है। अब जो चीज़ें मैं मेंशन कर रहा हूँ कि चार्जिंग स्पीड मेरे को ग्यारह सौ एम ए ही मिल रही है, यह मेरे को नॉर्मल टेम्परेचर पे मिल रही है। मैंने यही चीज़ पच्चीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे भी चेक किया, पैंतीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे भी चेक किया। तो यहाँ पे मैं कंफर्म कर रहा हूँ कि आपका डिवाइस कभी कभी मैं देख रहा हूँ कि पंद्रह सौ एम ए के आसपास या सोलह सौ एम ए मिलती है, लेकिन कभी भी सत्रह, अठारह, उन्नीस नहीं मिलता। इसमें मैक्सिमम एक एवरेज अभी समर सीजन में ग्यारह सौ एम ए की कैपेसिटी मिलती है। अब पता नहीं काफ़ी जगहों पे थोड़ा सा कूल होगा मोमेंट तो वहाँ पे मिलता होगा। मेरे इधर का टेम्परेचर मैक्सिमम जो मैनेज कर पाता हूँ इक्कीस degree Celsius device sorry room temperature रख पाता हूँ, लेकिन डिवाइस का टेम्परेचर तब भी बत्तीस डिग्री से पैंतीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होता है। तो इन सब के बावजूद हमारी जो है बैटरी चार्जिंग टाइम है ग्यारह सौ एम ए।
तो इस हिसाब से आप लोग चेक करो, उसके बाद ही ब्लेम करना बेहतर होता है डिवाइस के चार्जिंग स्पीड पे। हालांकि इस बात को मैं चैलेंज कर सकता हूं कि realme U one की चार्जिंग स्टोरिंग कैपेसिटी थोड़ा सा वीक है, इसे डेवलपर को ध्यान देना चाहिए। मैं कोशिश करूंगा कि इसका फीडबैक दूं, आप लोग भी फीडबैक चाहो तो Realme community app में जाकर के दे सकते हो। इसके अलावा परफॉर्मेंस में थोड़े बहुत प्रॉब्लम प्रीवियस से मेरे को देखने को मिलते हैं, लेकिन नए फीचर्स जैसे जैसे बढ़ते जा रहे हैं, ऊपर से डिवाइस भी ओल्ड होता जा रहा है, तो परफॉर्मेंस में डिक्रीमेंट मुनासिब है। तो इसी वजह से इन सब बातों को ध्यान में रख करके अपने डिवाइस को अपडेट करें, सुरक्षित रहें। और फिलहाल तो थोड़ा सा मोमेंट गड़बड़ है अपने मुल्क का, पूरे दुनिया का, पूरे विश्व का, इन सब से बचे, सुरक्षित रहें, सारे गाइडलाइन को फॉलो करें। मैं आप लोगों के स्वस्थ एवं सुरक्षित रहने के लिए शुभकामनाएं देता हूं। अब इस वीडियो से रिलेटेड कोई समस्या आती है या फिर पूछना हो कोई सवाल या देना हो सुझाव, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमें आप लोगों की मदद करके खुशी होगी।